हेलो गाइस, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं बायोस्फीयर रिजर्व के बारे में या जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र के बारे में। तो प्यारे दोस्तों, सबसे पहले आप इन इमेजेस को देख लीजिए और आप समझ जाएंगे कि सबसे पहले जो बायोस्फीयर रिजर्व होते हैं उनका टारगेट होता है to protect floral and faunal biodiversity. जंगलों में पेड़ पौधों और जीव जंतुओं की जैव विविधता को बचाने के लिए ये संरक्षित क्षेत्र होते हैं या प्रोटेक्टेड एरिया होते हैं। तो दोस्तों, आप इन इमेजेस को देख करके आप समझ सकते होंगे कि ये एक ऐसा मेथड होता है जिसमें जीव जंतुओं को उनके नेचुरल हैबिटेट में ही प्रोटेक्ट कर दिया जाता है। मतलब जिस अवस्था में उन्हें रहना चाहिए, जिस प्रकृति में उन्हें रहना चाहिए, उसी अवस्था में, उसी तरीके की प्राकृतिक अवस्था में उन्हें प्रोटेक्ट कर दिया जाता है। तो याद रखिएगा, सबसे पहले ये प्रोटेक्टेड एरियाज हैं। अब आइए आगे चलते हैं। तो दोस्तों, अब यहाँ पर आप देखिए, बायोस्फीयर रिजर्व जो होते हैं ये प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं, मतलब कि ये संरक्षित क्षेत्र होते हैं जो कि करते हैं किसका काम, conservation of genetic and racial biodiversity of plants and animals. बहुत सारे पौधों और जंतुओं की जो जेनेटिक होती है और रेशियल जैव विविधता जो होती है उसको बचाने के लिए ये प्रोटेक्टेड एरियाज होते हैं। तो प्यारे मित्रों, ये actually in situ method of biodiversity conservation होते हैं, जिसको आप हिंदी में कह सकते हैं स्वस्थानीय तरीके होते हैं बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए, जैव विविधता संरक्षण के लिए। तो इसका मतलब ये है कि जो जेनेटिक और रेशियल बायोडाइवर्सिटी है, मतलब कि पेड़ पौधों की जो जेनेटिक जैव विविधता है और जो प्रजातीय जैव विविधता है, उसको उनके प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र में संरक्षित करने का प्रयास किया जाता है। मतलब कि नेचुरल इकोसिस्टम में कंजर्व करने की कोशिश करी जाती है जेनेटिक और racial biodiversity of plants and animals को। तो दोस्तों, अब आप देख सकते हैं कि ये एक्चुअली करता क्या है कि ये रिस्टोर करता है traditional life of tribals living in the vicinity. मतलब कि प्लांट और एनिमल्स की जेनेटिक और रेशियल बायोडाइवर्सिटी को बचाते हुए ये जो उसके आसपास ट्राइबल्स वगैरह रहते हैं उनकी भी लाइफ को, ट्रेडिशनल लाइफ को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है, मतलब वो भी बरकरार रहे, ये ये इंश्योर करता है। और वो जो भी ट्राइब्स वगैरह आसपास रहते हैं वो भी कंजर्व करते हैं biodiversity को, वो बहुत ही ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं इस नेचुरल ecosystem में, प्यार करते हैं, उनके आसपास रहते हैं पेड़ पौधों प्रकृति से, तो उनको इसका पार्ट बना लिया जाता है और उनको मान लिया जाता है कि ये नेचर के लिए, यहाँ इसके कंजर्वेशन के लिए बहुत ही फायदेमंद है और बहुत ही ज़रूरी हैं। तो इस तरीके से दोस्तों आप समझ सकते हैं कि जो लोकल लोग होते हैं उनको पार्टिसिपेट करवा करा लिया जाता है ecosystem, नेचुरल ecosystem को बचाने के लिए, और ये एक तरीके से लोकल सॉल्यूशन हो जाता है ग्लोबल चैलेंजेस को। ग्लोबल चैलेंज क्या है? ग्लोबल चैलेंज है हैबिटाट डिस्ट्रक्शन, नेचुरल जो फ्लोरल एंड फाउनल biodiversity है उसका डिस्ट्रक्शन, और जब कम्युनिटी पार्टिसिपेशन इसमें हो जाता है तो इससे जो ये नेचुरल ecosystem का डिस्ट्रक्शन हो जा रहा है उसको लोकल पार्टिसिपेशन के थ्रू बचाने में बहुत ही हेल्प मिलती है। मतलब ग्लोबल प्रॉब्लम लोकल पार्टिसिपेशन से खत्म करने की कोशिश करी जाती है इसमें। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको याद रखिएगा। अब बायोस्फीयर रिजर्व जो होते हैं ये इंक्लूड करते हैं टेरेस्ट्रियल, मराइन और कोस्टल ecosystem सबको। मतलब कि कहीं पर जमीन वाला क्षेत्र है या पानी वाला क्षेत्र है या तटीय क्षेत्र है, सारे क्षेत्रों को इंक्लूड करता है बायोस्फीयर रिजर्व। कहीं पर भी हो सकता है ये, या किसी भी एरिया को, चाहे वो जंगल है, चाहे वो पानी वाला एरिया है, चाहे तटीय क्षेत्र है, उसको बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया जा सकता है। और इन सब का टारगेट यही होता है कि conservation of biodiversity with sustainable use of resources. वहां पर जो भी चीजें हैं उनके साथ में उनका जुडिशियल यूज करते हुए, न्याय संगत यूज करते हुए biodiversity को कंजर्व किया जाए, जैव विविधता को प्रोटेक्ट किया जाए। अब दोस्तों ये जब स्टार्ट हुआ बायोस्फीयर रिजर्व वाला प्रोग्राम, तो उस वो समय था 1971, मतलब 1971 के आसपास जो इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटिंग काउंसिल है UNESCO की, उसने इंट्रोड्यूस किया बायोस्फीयर रिजर्व टर्म। और इस तरीके से जब ये टर्म ईजाद हो गया तो एक प्रोग्राम चला, man and biosphere reserve programme. मतलब कि जब ये टर्म ईजाद हो गया उसके बाद कहा गया कि अब ह्यूमंस को जोड़ा जाए नेचुरल ecosystem से, और फिर बोला गया कि भाई अब एक प्रोग्राम ही इसको बना देते हैं कि man and biosphere reserve programme. और इस तरीके से ये प्रोग्राम इनिशिएट किया गया UNESCO द्वारा 1971 में और इसका नाम हुआ bio Man and biosphere reserve programme. और फॉर्मली ये लॉन्च हुआ 1976 से। तो कुल मिलाकर के दोस्तों इसमें जो इम्पोर्टेंट ये है कि इसमें ह्यूमन पार्टिसिपेशन या लोकल कम्युनिटी पार्टिसिपेशन के साथ में नेचुरल हैबिटाट को प्रोटेक्ट किया जाता है, प्लांट्स और एनिमल्स की जेनेटिक और racial biodiversity को प्रोटेक्ट किया जाता है। और ये स्टार्ट हुआ 1971 से UNESCO द्वारा, जब man and biosphere reserve programme launch हुआ उसके साथ ही। तो इस प्रोग्राम के लॉन्च से ही कई सारे बायोस्फीयर रिजर्व को अलग-अलग देशों से biosphere reserves of international importance भी बताया जाने लगा, जिसको अभी हम आगे देखेंगे। मित्रों अब यहाँ पर देखते हैं कि बायोस्फीयर रिजर्व्स जो हैं उनके फंक्शंस या उनके लक्ष्य क्या-क्या हैं। तो सबसे पहला conservation of biodiversity and cultural diversity, क्योंकि जो ट्राइब्स आसपास रहते हैं या जो भी पॉपुलेशन आसपास रहती है उनके कल्चर को भी प्रोटेक्ट कराने की कोशिश करी जाती है biodiversity कंजर्वेशन के साथ-साथ में। उसके बाद दोस्तों इसका टारगेट होता है economic development that is socio culturally and environmentally sustainable. मतलब ऐसा नहीं है कि इसमें जो भी आसपास लोग रहे हैं उनका इकोनॉमिक डेवलपमेंट ना हो, उनका भी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो, लेकिन वो कैसा हो, सस्टेनेबल हो, वो ऐसा हो कि आगे आने वाली जनरेशन्स को नुकसान ना करे, इन्वायरमेंट को नुकसान ना करे। उसके साथ दोस्तों जो परिवहन में सहायता के लिए ये नेटवर्क बहुत ज़रूरी होते हैं, लॉजिस्टिक सपोर्ट, फिर डेवलपमेंट को इनकरेज करने के लिए, उसके साथ साथ रिसर्च को, तो रिसर्च के थ्रू डेवलपमेंट की बात इसमें करी गई है। फिर मॉनिटरिंग के लिए, मतलब जंगल की मॉनिटरिंग के लिए भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, क्योंकि कई बार बहुत सारी डिजीजेज हो जाती हैं एनिमल्स वगैरह को, और उसके कारण से उनकी एक बहुत बड़ी नंबर जो होती है ख़त्म हो जाती है। तो मॉनिटरिंग होने से उसके ऊपर काम किया जाता है, बहुत सारी डिजीजेस से उनको प्रोटेक्शन दिया जाता है। उसके साथ उनके बारे में शिक्षा भी, जंगल, वहाँ के जानवर, वहाँ के पेड़ पौधों के बारे में एडुकेट करना लोगों को, ये बहुत ही ज़रूरी है। और उसके साथ साथ ट्रेनिंग, तो इनका ये टारगेट होता है। These are functions of a biosphere reserve. अब आइए आगे चलते हैं।
तो प्यारे दोस्तों, UNESCO के अनुसार बायोस्फीयर रिजर्व जो एरिया होता है वो तीन जोन्स में डिवाइड होता है। कौन-कौन सी तीन जोन है? कोर जोन, बफर जोन और ट्रांजिशन जोन। आप यहाँ पर देख सकते हैं ये एक स्ट्रक्चर है बायोस्फीयर रिजर्व का, और यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन कलर तीन जोन को दिखा रहे हैं। सबसे अंदर वाला जो जोन होता है दैट इज कोर जोन या कोर एरिया, और कोर एरिया के बगल वाला जो क्षेत्र होता है इसका एरिया वेरी कर सकता है किसी भी क्षेत्र के अनुसार, वो होता है बफर जोन। मतलब कोर के बाहर वाली जो जोन होती है वो बफर जोन होती है, और बफर से भी बाहर जो जोन होती है वो होती है ट्रांजिशन जोन। और दोस्तों जो नियम कायदे कानून हैं वो कोर से ट्रांजिशन की तरफ लिबरल होते जाते हैं। मतलब कोर तो स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड एरिया होती है, यहाँ पर कोई भी एंट्री नहीं कर सकता है बिना बहुत ही ज़्यादा परमिशन के। मतलब बहुत ज़्यादा परमिशन का मतलब यह है कि यहाँ के लिए परमिशन जरूरी होती है एकदम। यहाँ पर आम लोगों के लिए एंट्री करना इलीगल माना जाता है, इसलिए क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर काम होता है रिसर्च का, और रिसर्च के साथ-साथ यहाँ पर नेचर कैसे इवॉल्व करती है, नेचुरल ecosystem कैसे नेचुरली इवॉल्व करता है, ये देखा जाता है। तो यहाँ पर ह्यूमन इंटरफेरेंस जनरली ना के बराबर होता है। बस बहुत ही मतलब ऐसे साइंटिस्ट वगैरह होते हैं जिनको परमिशन मिलती है गवर्नमेंट जो बॉडीज होती हैं उनसे, वही यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके बगल वाला जो बफर जोन होता है यहाँ पर एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पे नियम कायदे कानून थोड़ा सा लिबरल होते हैं, मतलब यहाँ पर जैसे रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस हैं आ सकते हैं, यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं आ सकते हैं पढ़ने लिखने के लिए, उसके साथ थोड़ा बहुत टूरिज्म वगैरह भी हो सकता है, बीच बीच में ह्यूमन सेटलमेंट्स भी बन सकते हैं। तो टूरिज्म, ह्यूमन सेटलमेंट, रिसर्चेज, ये सारी चीज़ें यहाँ पर हो सकती हैं। तो लेकिन ये भी प्रोटेक्टेड एरिया होता है, ये यहाँ की जो अथॉरिटीज होती हैं उनके जो है परव्यू में होगा, उनकी देख रेख में होगा। उसके साथ ही बाहर का जो एरिया होता है ये होता है ट्रांजिशन एरिया। तो यहाँ पर रेस्ट्रिक्शंस जो होते हैं बहुत ही कम होते हैं। ट्रांजिशन एरिया में ह्यूमन सेटलमेंट्स बन सकते हैं। जो भी ज़्यादातर लोकल कम्युनिटीज होती हैं वो इसके आसपास ही होती हैं, जो भी वहाँ के लोग रहते हैं, अब चाहे वो कोई ट्राइब हो या उसके बाद कोई भी हो। ज़्यादातर आप देखेंगे जंगलों के आसपास ट्राइब्स ही रहते हैं। Tribes are very close to nature, प्रकृति के बहुत करीब होते हैं और वो अपने तरीकों से प्रकृति का संरक्षण करते हैं। तो बाहर वाला जो एरिया होता है ये ट्रांजिशन एरिया होता है।
प्यारे दोस्तों, तो इस तरीके से ट्रांजिशन एरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि ट्रांजिशन एरिया के कारण से बफर और कोर जोन तो पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड होते हैं और इस ट्रांजिशन एरिया में भी रिसर्चेज वगैरह हो सकती हैं। रिसर्च तो कहीं भी हो सकती हैं जहां पर नेचुरल हैबिटाट है, लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे कि जो कम्युनिटी रह रही है, लोकल कम्युनिटी, वो यहाँ पर जैसे लकड़ियाँ वगैरह इकट्ठा कर सकती है, यहाँ पर गैदरिंग वगैरह कर सकती है, एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस कर सकती है, क्योंकि यहाँ पर ये थोड़ा लिबरलाइज्ड जोन होती है जो ट्रांजिशन जोन होती है। बट बफर जोन में ऐसा नहीं हो सकता है। बफर जोन में आपको प्रॉपर देख रेख में रहना होगा, जो भी वहाँ की गवर्निंग बॉडी है या जो भी वहाँ पर गार्ड्स वगैरह रहते हैं, तो जो भी गवर्निंग बॉडीज है वो देखती रहती है कि आप इसके अंदर क्या कर रहे हैं। एक तरीके से ये भी प्रोटेक्टेड एरिया ही होता है, but it it is not completely protected like core. Core बहुत ही ज़्यादा रेस्ट्रिक्टेड एरिया होता है, यहाँ बफर जोन में रेस्ट्रिक्शंस लेस होते हैं। तो दोस्तों आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। इसको जो three zones of biosphere reserves हैं उसको अगले वीडियो में करेंगे और काफ़ी डिटेल में करेंगे, और फिर उसके बाद देखेंगे कि इंडिया के बायोस्फीयर रिजर्व्स कौन-कौन से हैं। Thank you very much for listening me today.